पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, अभी अभी एक बड़ी खबर बिहार की राजनीति से आ रही है और ये खबर काफ़ी चौंकाने वाली भी है और साथ साथ में उन लोगों के लिए काफ़ी कुछ लेकर के आई है जो हॉर्स ट्रेडिंग के मामले में कहा जा रहा है कि संलिप्त है। आपको बता दें कि फ्लोर टेस्ट से पहले जिस तरह की बातें की जा रही थी और जिस तरह से मामला सामने आने के बाद ये पता चला कि 10-10 करोड़ को लेकर के 10-10 करोड़ रुपए दे करके, ऑफर को दे करके और विधायकों को खरीदने की कोशिश की गई थी। इसमें जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी के कहा जा रहा है कि विधायकों को खरीदने की कोशिश की गई थी। इस सारे मामले को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं सुधांशु शेखर के एफआईआर दर्ज कराने के बाद ये बातें सामने आई थी। सुधांशु शेखर ने एफआईआर दर्ज कराते हुए कहा था कि पाँच करोड़ रुपए पहले और पाँच करोड़ रुपए फ्लोर टेस्ट के बाद देने का ऑफर किया गया था। इसके अलावा भी और कई बातें की गई थी। इस मामले को लेकर के उन्होंने कोतवाली थाने में एक एफआईआर दर्ज कराई थी। उसके बाद से कहा यह जा रहा था कि यह मामला उलझता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि धीरे धीरे करके विधायक वापस तो आ गए, लेकिन यह मामला पूरी तरह से पेचीदा और उलझा हुआ हो गया था। अब जबकि ये सारा सब कुछ नज़र के सामने है, प्राथमिकी के मुताबिक सुधांशु शेखर ने कहा था कि पाँच करोड़ रुपए का ऑफर पहले और पाँच करोड़ रुपए फ्लोर टेस्ट हो जाने के बाद सरकार के बहुमत नहीं साबित करने के बाद मिलने थे। इन सारी बातों को लेकर के अब जो एफआईआर उन्होंने दर्ज किया था वो तो सामने है ही, लेकिन इसके साथ साथ अपहरण की भी बातें की गई थी और उसके लिए भी केस दर्ज किया गया था। आपको मालूम होगा कि किस तरह से राष्ट्रीय जनता दल पर और आ, मीटिंग में गए, जिस तरह से चेतन आनंद को लेकर के भी आपने देखा कि एफआईआर दर्ज कराया गया था और अचानक से तेजस्वी यादव के आवास पर पुलिस पहुंच गई थी। इन सभी चीज़ों को एक जगह जोड़ करके देखें तो कहीं ना कहीं इस बार फ्लोर टेस्ट में हॉर्स ट्रेडिंग की बातें कही जा रही थी। इस मामले को लेकर के अब एक नई बात सामने आई है। कहा यह जा रहा है कि इस मामले को हल्के में नहीं लेना लेने वाली है सरकार। सोमवार के दिन आपने देखा होगा कि किस तरह से नीतीश कुमार ने भी इस मामले को गंभीरता से लिया था और आज भी जब हमारे रिपोर्टर ने नीतीश कुमार से पूछा कि खरीद फरोख्त हुआ था उसका क्या होगा, तो उन्होंने कहा कि सब कुछ चल रहा है, सबका जांच होगा। अचानक से नीतीश कुमार के इस बयान के बाद अभी अभी एक खबर आ रही है कि फ्लोर टेस्ट के दौरान विधायकों के खरीद फरोख्त का मामला जो था उस मामले में जांच करने की जिम्मेवारी आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ED को दी जा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जेडीयू एमएलए सुधांशु शेखर के कोतवाली में दर्ज कराए गए प्राथमिकी के बाद यह फैसला लिया जा सकता है। आपको बता दें कि 10 करोड़ में डील होने की बात को लेकर के लिखित शिकायत उन्होंने की थी और पटना एसएसपी ने पुलिस मुख्यालय को पत्र लिखा था। आर्थिक अपराध इकाई इसकी जांच करेगी, इस बात को लेकर के अब चर्चाएं तेज हो गई हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे होता क्या है, लेकिन एक बात तो मान के चलिए कि कहीं ना कहीं अब यह मामला हल्के में नहीं है, बल्कि ये मामला पूरी तरह से पेचीदा होता जा रहा है। सुधांशु शेखर के इस एफआईआर दर्ज कराने के बाद हालांकि कई लोगों ने इससे इनकार किया था और जिन लोगों के नाम बताए जा रहे थे उन लोगों ने इसमें अपनी पूरी तरह से किसी भी तरह की संलिप्तता से इनकार किया था।
लेकिन अब जो मामला सामने आया है उसमें नीतीश कुमार ने भी एक बयान दिया था कि किसी को छोड़ा नहीं जाएगा। आपको याद होगा कि सम्राट चौधरी ने भी कहा था कि हम सबको देखेंगे क्या कुछ चल रहा था। लेकिन इन सारी बातों के बाद अब जबकि ये खबर आ रही है, सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि इस पूरे मामले की जांच आर्थिक अपराध इकाई करेगी, तो आप समझ सकते हैं कि इसमें बचना मुश्किल है। ऐसी स्थिति में आप जानते हैं कि ED का जब रडार पर आता है कोई तो उसके साथ क्या होता है, और ख़ास करके जब आर्थिक अपराध इकाई के हाथ में, ED के हाथ में जब मामला आता है तो वो मामला उसके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है जो इस मामले में संलिप्त हो या उसके विरुद्ध साक्ष्य मिल जाए, उसका बचना मुश्किल हो जाता है। यही स्थितियां अब बिहार की राजनीति में देखना होगा कि क्या कुछ दिखाती है। लेकिन एक बात तो मान के चलिए कि ED अगर जांच करती है तो ये मामला जल्द से जल्द सामने आ जाएगा और इसमें संलिप्त लोगों को बचने का कोई चांस नहीं नजर आ रहा है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।